श्री राम सभी भक्तों को जय माता की। फिर एक नई वीडियो के साथ आप सबके सामने हाजिर हो गए हैं और आज की जो हमारी वीडियो है इसमें आप बताइए, बहुत सारे भगत और बहुत सारी माताएं बहनें और महिलाएं जो है हमारी वीडियो भी देखती हैं, तो किसी का सवाल था कि गुरुजी से ये वीडियो जरूर बनवाइए कि संध्याकालीन दीपक क्यों लगाया जाता है, शाम के समय के दीपक का क्या महत्व रहता है कि संध्याकालीन बहुत सारे लोग कहते हैं कि संध्याकालीन हमारे घर में दीपक जरूर लगना चाहिए और कहाँ लगाना चाहिए, किस विधि विधान से लगाना चाहिए, पूरी जानकारी आपको इसी वीडियो में मिलने वाली है। तो हमारे साथ अंत तक बने रहिए, तभी आपको सारी वीडियो समझ भी आती है। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और अगर चैनल पे पहली बार ही देख रहे हैं तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें, साथ में इंस्टाग्राम पे भी जरूर फॉलो करें। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। जय श्री राम जी।
जय श्री राम, जय श्री बालाजी महाराज। बाबा की असीम कृपा आपके परिवार पर सदैव बनी रहे और मेरी जगत जननी माँ भवानी अम्ब की कृपा आपके घर में अन्नपूर्णा रूप में वास करे।
बने रहे।
जय माता। दीप जो है एक प्रकाशमीय है, हमारे घर से अंधकार को दूर भगाता है और उज्ज्वलता लाता है, प्रकाश लाता है, खुशहाली लाता है। दीप का दान संध्याकालीन इतना महत्वपूर्ण क्यों बताया गया है? वैसे तो दीप का दान हम सुबह भी जब पूजा या याचना करते हैं या भगवान की भक्ति करते हैं तब भी हम दीप को प्रज्वलित करते हैं, लेकिन संध्याकालीन अगर हम दीप लगा जाते हैं और तो उस दीप जलाने से हमें क्या प्राप्त हो सकता है? आज इस विषय में एक गहराईता छुपी हुई है, आप जानना, क्योंकि दीप जलाने से जब आप दीप का दान देते हो तुलसी पर, संध्याकालीन का जो दीप है वो तुलसी पर जलाना चाहिए। और अगर तुलसी आपके घर में नहीं है तो तुलसी पर हमने एक वीडियो बना रखी है कि तुलसी को घर में रखने से आपके घर में सकारात्मक ऊर्जा का प्रभाव होता है और नकारात्मक ऊर्जा जो है दूर भागती है।
क्या क्या फायदे हैं
उसी प्रकार से जब हम अपने इष्ट आराध्य या अपने गुरुदेव या अपने पितृदेव का एक दीप दान देते हैं तो नकारात्मक ऊर्जा जो है वो दूर भागती है। और संध्याकालीन दीप देने से शनि का जो भी, अब जितने भी हमारे परिवार के ऊपर जो भी कष्ट, पीड़ाएं, दुख, दर्द होता है, राहु केतु शनि की महादशाओं के कारण होता है, जब इनकी क्रूर दशा चल रही होती है। और इस संध्याकालीन दीप दान देने से नकारात्मक ऊर्जा भी जो है हमारे घर से दूर भागती है। जब कोई भी नकारात्मक ऊर्जा आपके घर के प्रति, संध्याकालीन में यह भी बड़ा महत्व है कि संध्याकालीन मुख्य द्वार पर कभी अंधेरा नहीं करना चाहिए।
जो घर का मुख्य द्वार होता है उस पर कभी अंधेरा नहीं करना चाहिए। और दीप का बहुत बड़ा महत्व है। जब दीप दान देते हैं और उस दीप को आपको लगाना चाहिए, या तो जब संध्या कालीन जो आपका जो वो, वो इलाका होता है जहां गाड़ी बाइक वगैरह आपकी खड़ती है, वहां भी आप दीप का दान दे सकते हो। घर के मुख्य द्वार पर भी आप दीप का दान दे सकते हो और दूसरा तुलसी के आगे भी आप दीप का दान दे सकते हो। इससे नकारात्मक ऊर्जाएं जो है घर की वो दूर भागती है, जो और बाहर की कोई नकारात्मक ऊर्जा आपके घर में प्रवेश नहीं करती है। जब भी कोई दीप जलता है अपने इष्ट, अपने आराध्य, अपने गुरुदेव या अपने पितृदेव की कृपा के लिए ही जलता है। और जब हाँ
तो जैसे कि मतलब चौमुखा दीपक लगाना चाहिए या सिंपल दीपक, कौन सा दीपक लगाना चाहिए वो भी बताएं।
अगर ब्रह्म स्थान पर दीप दान दे रहे हो तो चौमुखा दीप का बहुत बड़ा महत्व है। क्या अर्थ, काम, मोक्ष, ये इन सारे दीप, ये चौमुख दीपक से ये सब कुछ आपको प्राप्त होता है और इससे आपका पुरुषार्थ उज्जवल होता है। और आपके घर के अंदर आपकी नकारात्मक ऊर्जा जो है, जो घर में वास करती है, उसके ऊपर भी इसका प्रभाव पड़ता है। घर के मुख्य द्वार के ऊपर दीपदान देने से बाहर की कोई भी चीज घर में प्रवेश नहीं करती है। जब अंधे अंधकार जो है, हमें अंधकार जो है अंधकार की तरफ ही ले जाता है, प्रकाश हमें उज्ज्वलता की तरफ लेके जाता है, हमें दिखाता है आगे का मार्ग। तो इसी प्रकार से परमात्मा के सदमार्ग पर हमें चलना सिखाता है। नकारात्मक ऊर्जा जो है दूर भागती है घर में दीप का दान देने से संध्याकालीन।
और कौन सा तेल का देना चाहिए? देसी घी का डालना चाहिए, सरसों
तेल के दीप का दान जो है वो ब्रह्म स्थान पर देना चाहिए, जो सरसों के तेल का।
सरसों के तेल का,
और जो तुलसी पे दीप का दान है वो गाय के देसी घी का ही देना चाहिए, क्योंकि गाय और जो संध्याकालीन होता है उस समय जो शनि है वो पूर्ण रूप से आते हैं। वैसे ये दीप का दान का महत्व जो है संध्याकालीन ही है, लेकिन जब दो पैर, जब राहु का इतना सा हिस्सा रह रहा हो और शनि पूर्ण रूप से आ जाए, मान लो कि जब संध्याकालीन होता है राहु और शनि का मिलन हो रहा होता है, तो उस समय क्या होता है, क्योंकि शनि और राहु जा रहा होता है, जब आसमान नीला होता है तो राहु का समय है, जब सूर्य छिप जाता है, उसके बाद जब है शनि आता है अंधकार, और जब दोनों का मिलन हो रहा होता है उस समय दीप को दान देने का बहुत बड़ा महत्व होता है।
थोड़ा अंधेरा अंधेरा।
उस समय किसी भी प्रकार की कोई भी बुरी खबर, कहीं से कष्टदायक खबर आपके घर के प्रति नहीं आती है उस दीप के दान देने से। घर में अकाल मृत्यु का प्रभाव जो है, अकाल मृत्यु जैसे कि घर में अगर कई बार अकाल मृत्यु भी हुई है या तो उस चीज का भी उसके ऊपर भी बंधन लगता है दीप का दान देने से। इस दीप का दान देने से बहुत बड़ा महत्व आपको प्रभाव होता है, क्योंकि उस समय दैत्य शक्तियों का मिलन होता है। लेकिन जो अगर आपकी कुंडली में भी कहीं ना कहीं राहु, केतु, शनि अगर क्रूर दृष्टि से देख रहे हैं आपके किसी भाग्य के घर को या लाभ के घर को, तो वो उसके ऊपर भी प्रभाव जो है कम पड़ता है। संध्याकालीन दीप दान देने से बहुत बड़ा महत्व आपको प्राप्त होता है है और बहुत सारे आपको लाभ भी प्राप्त होते हैं।
बहुत सारे लाभ होते हैं आपको।
तो बोलिए जय सीताराम, जय श्री बालाजी।